हाई आविर्वान वालकम तो आर चैनल यह सेकिंड पार्ट है टैडी बेर बनाने का और इसके अंदर हम उसके रिमेनिंग पार्ट बनाने वाले है रिमेनिंग बॉड़ी बनाने वाले है तो शुरुआत में हम वैसे ही मैजिक रिंग बनाएंगे अब इस रिंग में से हमें इस एक्सचेंज बनानी है वान तो त्री फॉर फाइव एंड शिक्स शिक्सचेंज बनने के बाद हमें इसे क्लोस करना है इस रिंग को क्लोस करेंगे ऐसे तो हमारी फॉर्स रो कंप्लीट हो चुकी है सेकंड रो के लिए हम हर एक स्टिच के अंदर दो चेंज बनाएंगे जिसे फॉर्स स्टिच के अंदर हम दो चेंज बनाने बाले हैं वन एंद उसी के अंदर टो अगैन इसी के अंदर दो चेंज वन एंद टो तो ऐसे हमारे पास लास में ट्वेल्ट चेंज रहेंगी राउंड टो में झाल झाल लाइज विन्श हो गई है हमारे पस 12 चेंज है अभी थर्ड रो स्टार्ट करने से पहले हम मार कर लगाएंगे जो हमारी लास्ट इच थी ये इसके अंदर हम मार कर लगाएंगे जिससे मैं पता चलेगा हमारे स्टिच कब खतम हो रही है तो नाव थोर रो तो इसमें क्या करना है first single then increase then single then increase increase में हम एक ही stitch में दो chains लेंगे जिसे ये एक अभी उसी में दूसरा then single single then again increase one and same two then again single so third row में यही पाटन फालो होगा single then increase जिस्टीजर्दीर्दीर्ण जाटन DO चिनि ऑने बोग्षण सेस्टीर्ण झालो ही जालो होगा अब फिर से मारकर, मारकर लगाना मत भूला हूं वो बहुत important है तो अभी 4th row, 4th row में 2 single then increase then again 2 single then increase तो 1st chain single, 2nd single and now increase तो 1 and उसी में 2nd chain फिर से single, single and increase तो 2nd chain उसी में觉得 प्राइब कर दो 2nd chain 3rd chain 4th chain 5th chain 2nd chain smith 3 single then increase then 3 then increase to first single chain single chain and again single chain now increase crochet 3 single and then increase okay new row ishme kya karna hai 4 single chains and then increase to 1 2 3 4 now increase now again 1 2 3 4 and now increase now we are row 7 so 7-8-9 single chains in each stitch and without any increase kuch increase nai karna single chains ok 9 rows complete ho gahi hai abhi 10th row me kya karna hai chain 7 and then decrease to 1 2 3 4 5 6 7 and now decrease decrease में हम दो स्टिच को साथ में लेते हैं क्योंकि हम डिक्रीज कर रहे हैं फिर वापिस से सेवन चेंज वन सेवन फिर से डिक्रीज तो हमें आगे वाले लूप्स के अंदर डालना है दो चेंज के उसके अंदर से निकालना है अंदर इन दोनों में से इंकालना है हो गया ना अगें प्रिसे सेवन चेंज और डिक्रीज अगे 11th row पर हम 11th and 12th row में हमें कुछ इंक्रीज नहीं करना है वन सिंगल चेंड इन इच स्टिच तो हमारी 12 रोस कंक्लीट हो गई है नेक्स्ट रो में हमें क्या करना है चेंज 6 एंड डिक्रीज जो 1, 2, 3, 4, 5, 6 and now decrease तो हम बेसिकली अब इसको थोड़ा क्लोस कर रहे है इसलिए हम डिक्रीज करेंगे फिर से चेंज 6 एंड एंड डिक्रीज डिक्रीज नहीं करना है वन स्टिच इनी चैन तो हमारे पास लास्ट में 28 चैन्स होनी चाहिए तो हमारे वह महारे लास्ट में 250 में 28 चैने क tenía है चेन्स करुटी करों मौकारे एनन टौकीया है चेन ़िक्टाया ट्री का अन एक जनी हम दिक्रीं न्यूंथ में वह बीग्क पासने करमने कर देदा है चैन्स ते पासनी ज Stanley फ़र्टे चेन 5 and decrease 1 2 3 4 5 and now decrease okay कि नेक्स्ट तू रोज में यानी 17 & 18 उसमें हमें कुछ डिग्रीज नहीं करना है वन चेन इनी इट स्टिच तो हमारे पास लास्ट में 24 चेन्स होनी चाहिए okay last row this may change 6 & then decrease झाल झाल ये रो फिनिश होने के बाद हमें लास्ट में एक स्लिप नॉट बनानी है ऐसे और ये निकाल दो मार कर और कुछ दागा 30-40 cm रखे फिर रिमेनिंग कट करने है तो ये कंप्लीट हो गया है अब इसको अच्छे से स्टफ करने है कुछ ऐसे अब हम तेडी के आम्स रेडी करने वाले तो इसमें भी हम स्टार्टिंग में मैचिक रिंग ये बनाएंगे ये ये रिमें शार्टिंग कर दो ये ट्रीटा गिसक रिमें अब्सकर दोड़ से तरो ग्क्षग करणा रिमें लिए and six okay six chains complete होने के बाद हम इस रिंग को क्लोज कर देंगे okay second row में हमें 12 chains चाहिए तो हम हर stitch के अंदर दो चैन बनाएंगे जैसे इसमें वान को एंड टू तो second row के end में हमारे पास 12 chains होंगी का इस जह अक में है कि यह कर दो में हम मारकर लगाएंगे एन अभी थोर्ड रो थोर्ड रो में चेन फाइफ एन एन इंक्रीज तो 1 ये 2 3 4 5 एन इंक्रीज अगैं चेन फाइफ एन तो 2 3 4 5 अभी इंक्रीज इंक्रीज 5 2 5 अगे तो फूर्ट रो में हम सिंगल चेन बनाएंगे हर एक स्टेच में झाल पंटर के संगा में MIKE वेड्या अवित okay okay next roommate chain five and then decrease तो 1, 2, 3, 4, 5, and decrease. 1, 2, 3, 4, 5, and decrease. Now 6th roommate, chain 4, and then decrease. 1, 2, 3, 4, now decrease. Again, chain 4, and then decrease. 1, 2, 3, 4, and then decrease. अभी next two rows में हमें कुछ decrease नहीं करना है, हम हर एक स्टिच में single chains बनाएंगे. हमें और एक समी झाल स कुछ कर दोंी. कि झाल की. 5, 5, 6, 6, 7, 8. 5, 6, 8, 9, 11, 10. 5, 6, 7, 11, 11, 11, 11, 11, 11, 11, 12 o to 3, 6, 19, 11, 11, 12 1, 12, 12, 12, 13, 14, 13,09, 12, 15, 12,13. 16,15 ज orth mos county. 16, 14, 25, 2016. कि हमारी एट रोस कंप्लीट हो गई है तो अभी इसमें थोड़ी सी स्टफिंग करनी है नेक्स्ट रो में चैन फोर 1 2 3 4 नो डिक्रीज फिर्से चैन 4 1 2 3 तो इसके बाद नेक्स्ट तू रोस में हमें वन सिंगल चैन इनीट स्टिच करना है 5 5 6 6 झाट तक टॉफ ब़तो फ 획 Now, लुटियोग करने to झी जाट mean and then the lä mir इथ 3 4 5 6 7 now decrease abhi last row chain 8 कि अगे लास्ट में हमें एक स्लिप स्टिच बनाएंगे ऐसे और 20 से 30 सेंटिमेटर दागा लंबा छोड़के रिमेनिंग को कट कर देंगे तो यह हमारा रेडी है अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग ऐसे हमें हमारा दूसरा आम भी रेडी करने है तो यह हो गया ओके तो अब हम टेडी के लेग्स रेडी करेंगे तो फॉस्ट टू चैन्स वैसी ही है फॉस्ट में सिक्स चैन्स सेकेंड में 12 ऑफ थर्ड रो में क्या करने है। चैन्स भवन दें इन्क्रीस again chain 1 and increase 4th row chain 2 1 and 2 now 3 chains with increase 1 2 3 now 6 single chain 1 2 3 4 5 6 abhi verse 3 increase 1 1 2 3 abhi 4 single chain 1 2 1 2 3 4 ab next 2 rows ke andar her ek chain mein single stitch karnei hai without any increase we have last may 24 stitches honi chahiyeh ok row 7 chain 2 now decrease again decrease and 1 more time decrease abhi chain 6 1 2 3 4 5 6 and now decrease 3 times 3 bar इसको decrease कर ना है 3 2 1 2 and 3 now chain 4 okay okay 2 2 3 4 abhi chain 10 single chain 10 single chain 10 1 2 1 2 1 2 2 2 3 3 4 1 1 2 1 1 1 1 2 1 1 2 1 2 2 2 1 1 1 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 1 1 1 2 1 1 1 2 1 2 1 1 करना है तोगी तुनों रड़ी है तोगी तुनों रड़ी है